Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे मेथड्स ऑफ Refrigeration. इसमें से हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट मेथड Ice Refrigeration के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो क्या होता है Ice Refrigeration सिस्टम, तो शुरू करते हैं वीडियो। अगर आपने प्रीवियस वीडियो या प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं या बाकी सब्जेक्ट की वीडियोस भी आपको चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को, ताकि आगे आने वाली अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो Ice Refrigeration system commonly used किया जाता है, पहले यूज़ किया जाता, अर्ली डेज में हम यूज़ करते थे Ice Refrigeration. और हमने आर्टिफिशियल और नेचुरल Refrigeration के बारे में भी देखा था कि हम नेचुरली या आर्टिफिशियली कैसे कलेक्ट करते हैं आइस को। इसकी वीडियो भी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप चेक कर सकते हो। तो Ice Refrigeration के अंदर हम आइस को यूज़ करते हैं डायरेक्टली, जो भी जहाँ पे भी हमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट है डायरेक्टली हम या इनडायरेक्टली यूज़ करते हैं। तो आइस रेफ्रिजरेटर का सिंपल एग्जांपल ये है कि एक सिंपल आइस रेफ्रिजरेटर हम कैसे बनाते हैं। डायरेक्टली जो, अ, हम आइस को प्लेस करते हैं इस सिस्टम के अंदर, आइस को डायरेक्टली उस स्पेस में प्लेस करते हैं जहाँ पे लोड है, जहाँ पे हमारा जिस लोड लगा हुआ है या जहाँ पे हमारा, ए, कुछ रखा हुआ है जिसको हमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट है। तो आइस को डायरेक्टली उस एरिया में रख देते हैं। तो आइस की एक जैसे कि लेटेंट हीट को एब्जॉर्ब करती है, यानी कि आइस जब भी मेल्ट होती है, जब भी आइस को मेल्ट होती है, जैसे कि एक किलोग्राम आइस को, एक केजी आइस को जीरो डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट होने के लिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, अ, आइस को मेल्ट होने के लिए जीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक उसको क्या चाहिए, लेटेंट हीट चाहिए सराउंडिंग की, और वो क्या होती है थ्री थ्री फाइव किलो जूल। तो इतनी हीट को एब्जॉर्ब करेगी तब एक kilogram ice zero degree Celsius at atmospheric pressure पर मेल्ट होगी। तो हम क्या करते हैं Ice Refrigeration के अंदर, सिंपली आइस को रख देते हैं जहाँ जिस भी स्पेस एरिया में हमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट है, और नेचुरल कन्वेक्शन डेवलप होता है इसके अंदर, एक कन्वेक्टिव करंट डेवलप होता है। कैसे कि हम यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे डायरेक्टली रख प्लेस कर, रख देते हैं और आइस को मेल्ट होने के लिए इतना लेटेंट हीट चाहिए। तो ये क्या करेगा, जो भी स्पेस है एरिया के अंदर से लेटेंट हीट को एब्जॉर्ब करेगा, फिर जो सराउंडिंग एयर है उसको कूल करेगा। तो एक इस एक तरीके का जो स्पेस के अंदर और आइस के जो, हम्म, हीट को एब्जॉर्ब करते टाइम पे क्या है, एक कन्वेक्टिव करंट डेवलप होगा। ठीक है, तो क्या है, जैसे कि यहाँ से हमने स्पेस है, यहाँ पे कुछ हमारा एरिया है जहाँ पे हमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आइस यहाँ से क्या हुआ, हीट को एब्जॉर्ब करेगा। हीट को एब्जॉर्ब करने के बाद जो कूल यहाँ पे एक बैफल्स, एक सेपरेशन प्रोवाइड किया गया है बोथ साइड में। तो क्या किया, यहाँ से हीट को एब्जॉर्ब करके आइस के अंदर जाएगी वो हीट, आइस हीट को एब्जॉर्ब करने के बाद जो इसके आसपास की जो एयर है उसको कोल्ड कर देगी, कूल कर देगी। एयर को कूल किया उसने तो ये स्पेस में जाएगी। कूल एयर नीचे की तरफ जाती है, यानी कि कूल एयर डाउनवर्ड साइड में जाती है, और जो हॉट एयर जाती है वो अपवर्ड साइड में जाती है, ठीक है। तो क्या होगा, जो कूल एयर नीचे की साइड में जाके जो हमारा स्पेस जहाँ पे हमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट है वहाँ से हीट को एब्जॉर्ब करेगी, तो क्या हो जाएगी, जो कोल्ड एयर थी वो क्या हो जाएगी, हॉट होना स्टार्ट हो जाएगी। हॉट होते होते ऊपर तक जाएगी तो क्या है, टेम्परेचर को गेन कर लेगी जो भी सराउंडिंग स्पेस है। तो हॉट एयर ऊपर जाएगी, ऊपर क्या रखी है, आइस रखी हुई है, आइस रखी हुई है, आइस हीट को एब्जॉर्ब करेगी, फिर एयर को कोल्ड करेगी, कूल करेगी, फिर कूल एयर नीचे तरफ जाएगी, फिर वो सराउंडिंग स्पेस से हीट को एब्जॉर्ब करेगी। तो एक तरीके के क्या बन गया, ये कन्वेक्टिव करंट बन गया। तो इसके अंदर हम यूज़ करते हैं आर्टिफिशियल या फिर नेचुरल हार्वेस्टेड आइस को यूज़ करते हैं। और ये कहाँ पे यूज़ होता है, ये यूज़ होता है हमें जहाँ पे लोड की एप्लीकेशन, लोड जहाँ पे कम हो, यानी कि जहाँ पे प्रोडक्ट को हमें डायरेक्टली कूल कर सकते हैं। कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे हम डायरेक्टली कूलिंग की रिक्वायरमेंट होती है, और यहाँ पे लाइट लोड के लिए हम यूज़ करते हैं, यानी कि कम लोड की रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो आइस मेल्ट होगी, आइस का जो टेम्परेचर होगा वो क्या है, जीरो डिग्री सेल्सियस। और तो जो हमें Refrigeration यानी कि जो स्पेस में जो मिलेगा, क्योंकि आप लोगों ने ये पढ़ा है कि कुछ ना कुछ लॉसेस तो होते ही हैं, तो जो टेम्परेचर जो अवेलेबल होगा इस स्पेस के अंदर वो होगा five degree Celsius to ten degree Celsius, यानी कि इसके अराउंड में जो यहाँ का जो टेम्परेचर होगा ना स्पेस स्पेस का, ये five to ten degree Celsius तक उसकी रेंज रहने वाली है, और ये कम लोड के लिए यूज़ होगा। लेकिन हमें लोड की रिक्वायरमेंट यानी कि जब भी ज़्यादा होती है तो हम डायरेक्ट मेथड का यूज़ नहीं करते, इनडायरेक्ट मेथड का यूज़ करते हैं। इनडायरेक्ट मेथड ऑफ जो Ice Refrigeration, उसमें क्या होगा, हम जो स्टोरेज स्पेस है, स्टोरेज स्पेस से हम क्या करेंगे, सेपरेट कर लेंगे। जो हमारा कूलिंग मेथड्स है जहाँ पे आइस प्लेस रखा रखी जाती है, उसको हम क्या करेंगे, स्टोरेज स्पेस से हम अलग कर लेंगे, सेपरेट कर लेंगे और कंटिन्यूसली सर्कुलेट करेंगे ब्राइन को, यानी कि ब्राइन को कंटिन्यूसली सर्कुलेट करते रहेंगे जहाँ पे हमें चिल या कूलिंग की रिक्वायरमेंट है, जहाँ पे हमें जहाँ स्पेस है रेफ्रिजरेटेड स्पेस के अंदर कंटिन्यूसली सर्कुलेट करेंगे ब्राइन को। तो ये क्या है, फ्रीजिंग मिक्सचर तैयार करेंगे इसके लिए। जब ये मेल्ट होगा तो यहाँ से ड्रेन आउट हो जाएगा। ऐसे ही हम यहाँ पे भी जो हमारा Direct कूलिंग था उसके लिए भी हमने ऐसा अरेंजमेंट करा हुआ है जहाँ पे वाटर ड्रेनेज, क्योंकि जब भी आइस मेल्ट होगी तो वाटर बनेगा, वाटर के ड्रेन होने के लिए हमें चाहिए कुछ ना कुछ स्पेस या फिर कुछ ना कुछ अरेंजमेंट चाहिए, तो हम ऐसा बनाएंगे, ठीक है। तो जो ब्राइन है और जो फ्रीजिंग मिक्सचर है ये हम तैयार करते हैं। तो ये क्या होता है, इसके अंदर हम फ्रेश आइस यानी कि फ्रीजिंग मिक्सचर क्या आता है, होता है, मिक्सचर होता है आइस और साल्ट का, आइस और साल्ट का मिक्सचर होता है। और इसकी खासियत ये होती है कि हम ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर भी आ, ले सकते हैं, अडॉप्ट कर सकते हैं सराउंडिंग, यानी कि सराउंडिंग टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से कम चाहिए तो तब हम यूज़ करते हैं ये वाला मेथड Ice Refrigeration का। तो इसके अंदर फ्रीजिंग मिक्सचर को तैयार करना पड़ता है हमें, फ्रीजिंग मिक्सचर को तैयार करेंगे तब ही हम कर पाएंगे, क्योंकि आइस मेल्ट होती है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर, बट आइस को मेल्ट करवाना है हमें ज़ीरो से कम टेम्परेचर पे मेल्ट करना है, तभी तो वो सराउंडिंग की हीट को एब्जॉर्ब करेगा ना ज़्यादा, तो इसलिए हमें इसको फ्रीजिंग मिक्सचर की हेल्प लेनी पड़ती है। फ्रीजिंग मिक्सचर में क्या लेते हैं, साल्ट यूज़ करते हैं आइस के साथ में, आइस के साथ में साल्ट यूज़ करते हैं और salt sodium chloride, calcium chloride, ammonium sulphate, तीन तरह के साल्ट यूज़ करते हैं, sodium chloride, calcium, ammonium sulphate. और साल्ट को ऐड किया जाता है, साल्ट को ऐड किया जाता है यहाँ पे आइस के साथ मिक्स किया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, सबसे पहले तो आइस लेटेंट हीट एब्जॉर्ब करेगी, साल्ट की लेटेंट हीट को एब्जॉर्ब करेगी सबसे पहले, और वो कूल हो जाएगी, फास्ट रेट हो जाएगा कूलिंग का। फिर जितना फास्ट रेट होगा कूलिंग का, उसकी वजह से क्या होगा कि आइस जल्दी जल्दी मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी और उसका जो फास्ट यानी कि फोर्स कन्वेंस फोर्स फुली क्या होगा, कूलिंग स्टार्ट हो जाएगी, जल्दी जल्दी कूलिंग स्टार्ट हो जाएगी, जिसकी वजह से कि हमें लो टेम्परेचर मिलता है। और एक ब्राइन सॉल्यूशन के अंदर हम क्या करते हैं, वाटर के साथ में हम सॉल्ट मिला देते हैं, यानी कि वाटर के साथ में साल्ट मिला देते हैं, उस सॉल्यूशन को क्या बोलते हैं, ब्राइन सॉल्यूशन बोलते हैं। और जो ब्राइन सॉल्यूशन होता है, ब्राइन जो होता है उसका जो टेम्परेचर होता है वो आ, कम होता है, वाटर के फ्रीजिंग टेम्परेचर से कम होता है। तो जिसकी वजह से क्या होगा, जब जितना हम साल्ट उसमें ऐड करेंगे ब्राइन यानी कि वाटर और इस सॉल्यूशन में साल्ट ऐड करेंगे तो हमें और ज़्यादा कम टेम्परेचर मिलेगा। तो जितना हमें टेम्परेचर चाहिए उसके अकॉर्डिंग हम इसका टेम्परेचर मेंटेन करके चलते हैं। और एक बात, जब वो ब्राइन सॉल्यूशन होता है, इसके जो टेम्परेचर हम ब्राइन का देखो eutectic temperature sodium chloride brine use कर रहे हैं तो उसका temperature minus twenty one point one one degree Celsius तक कर सकते हैं। जब भी साल्ट कंसंट्रेशन मिलाया third twenty three percent by weight, यानी कि हम साल्ट कंसंट्रेशन से टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। और कैल्शियम क्लोराइड ब्राइन का यूज़ करा तो वहाँ उससे क्या है माइनस फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक हम यूज़ कर सकते हैं, यानी कि लोएस्ट टेम्परेचर। देखो इतना कम टेम्परेचर अडॉप्ट कर सकते हैं अगर हम कंसंट्रेशन साल्ट की twenty nine point eight seven percent by weight से लगाए तो। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं टेम्परेचर को साल्ट सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग या ब्राइन के अकॉर्डिंग। तो इनडायरेक्ट जो भी मेथड्स हैं इनका हम यूज़ करते हैं ताकि हमें चिल यानी कि जो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट मिले, ठीक है। और इनडायरेक्ट में हमें जीरो डिग्री से कम टेम्परेचर मिलता है। तो ये दो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड्स हमने किए। तो ice refrigeration, complete ice refrigeration की क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, उसके बारे में देखते हैं। तो जो एडवांटेजेस हैं, क्या इसकी खूबियां हैं। जो फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फिश, पोल्ट्री या जो भी खाने का जो सामान होता है, फ्रूट्स वेजिटेबल्स, उसको डिहाइड्रेशन से बचाता है, प्रिवेंट करता है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन क्या है, इन फ्रूट्स के अंदर टाइम के साथ साथ वाटर लूज होना स्टार्ट हो जाता है। लूज यानी कि वाटर की कमी, यानी कि वाटर लूज यानी कि कमी स्टार्ट हो जाएगी, वाटर की कमी को दूर करता है, वाटर की कमी को दूर करता है, क्योंकि एक तरह का वाटर सर इसका यानी कि रोकता है इसको डिहाइड्रेशन से। और जो फ्लावर्स अगर है, फ्लावर्स के अंदर इस तरीके का हमने आइस से हमने रेफ्रिज कूलिंग किया वहाँ पे, तो प्रिजर्व करके रखता है। और जो फ्लावर्स का जो अपीयरेंस है उसको लॉन्ग टर्म तक बना के रखता है और जो खाने वाला आइटम्स है, एडिबल्स आइटम्स हैं, उनको भी प्रिजर्व करके रखता है और उनके जो अपीयरेंस है उसको भी मेंटेन करता है। फिर उसके बाद जो एक्सट्रैक्ट करते हैं, जब भी हम एक्सटेंडिंग करके या फिर इनडायरेक्ट सिस्टम का यूज़ करते हैं, यानी कि जो हमारा direct है उसकी वजह उसको एक्सटेंड कर या इनडायरेक्ट मेथड का यूज़ किया, जिसकी वजह से मल्टी कंपार्टमेंट हम बना सकते हैं, कंपार्टमेंट अलग-अलग बना सकते हैं और अलग-अलग टेम्परेचर को भी मेंटेन कर सकते हैं। यानी कि इनडायरेक्ट मेथड्स का यूज़ करके हम अलग-अलग कंपार्टमेंट बना सकते हैं और अलग-अलग टेम्परेचर पे मेंटेन कर सकते हैं। इनडायरेक्ट सिस्टम के अंदर कोई इन्फेक्शन, जो कि फ्रूट्स में direct अगर कूलिंग कर रहे हैं तो फ्रूट्स में इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन जो इनडायरेक्ट सिस्टम में डायरेक्टली कांटेक्ट में नहीं आएगा तो उसकी वजह से इन्फेक्शन है फूड में होने के चांसेस कम होंगे, क्योंकि इम्प्योर आइस यानी कि वो डिपेंड करता है आइस की प्योरिटी कैसी है, direct आइस कांटेक्ट में नहीं आएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, इन्फेक्शन है फ्रूट में, फ्रूट ख़राब होता हो, हो सकता है, तो वो नहीं होगा इनडायरेक्ट मेथड में, क्योंकि इनडायरेक्टली कूलिंग हो रही है। फिर आता है डिसएडवांटेजेस, क्या क्या इसकी कमियां हैं। देखो, जो आइडियल कंडीशंस के अंदर जो लोएस्ट टेम्परेचर हम अगर मेंटेन करना है तो 0 डिग्री सेल्सियस मिलेगा, जो कि आइस के मेल्टिंग टेम्परेचर के इक्वल है, ठीक है। लेकिन कुछ एप्लीकेशंस में 0 डिग्री से कम टेम्परेचर रिक्वायर्ड है। लेकिन ये कहने का मतलब ये है कि हमें जो इनडायरेक्ट मेथड यूज़ करा ना, उसके अंदर हमें आ, कुछ ना कुछ इस तरीके से ऐड करना होगा, तभी हम लो टेम्परेचर को मेंटेन कर पाएंगे। लेकिन आइडियल कंडीशंस की बात अगर करें तो उसमें 0 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर मिलता है। जो आइस डायरेक्टली हम फीड करते रह, रहना पड़ेगा, क्योंकि ये क्या है, आइस से ही होता है, साल्ट और आइस की कंसंट्रेशन को देखना होता है, ठीक है, फ्रीजिंग मिक्सचर को देखना होता है, आइस को direct टाइम टू टाइम हमें रखना होता है, वहाँ पे फीड करना होता है। तो ये एक इनकन्वीनियंट मेथड और अनइकोनॉमिकल मेथड है कि बार बार हमें चेक करना होता है कि आइस ख़त्म तो नहीं होगी, अगर आइस ख़त्म हो जाएगी दोबारा से हमें रखना पड़ेगा। तो ये थोड़ा इनकन्वीनियंट और अनइकोनॉमिकल है। और जब आइस मेल्ट होगी तो वाटर भी आएगा, यानी कि आइस मेल्ट होने के बाद वाटर आएगा, तो वाटर को डिस्पोज करना एक प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि एक तरह की प्रॉब्लम ही है सिस्टम के अंदर। जब कंट्रोल करते हैं रेट ऑफ Refrigeration और मेंटेन करते हैं डिजायर्ड टेम्परेचर, जो रेफ्रिजरेटिंग स्पेस, स्पेस के अंदर, तो इस तरीके से थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। और जब ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता है Ice Refrigeration के द्वारा। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, कम टेम्परेचर नहीं पॉसिबल हो पाता है। और जो इनडायरेक्ट मेथड्स हैं, इनडायरेक्ट मेथड में जो वेटिंग स्पेस के चांसेस, यानी कि जो स्पेस है वहाँ पे भी वेटिंग हो सकती है, वहाँ पे भी गीला हो सकता है, वेट मतलब गीला, तो वहाँ पे भी हो सकता है कुछ ना कुछ इस तरह से, यानी कि जिसकी वजह से क्या है फूड के अंदर कंटामिनेशन हो सकता है या कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है। यानी कि आपको ये पता होगा जहाँ पे भी थोड़ा सा गीला हो, वेट एरिया हो, तो वहाँ पे क्या कंटामिनेशन के अगर फूड के ह्यूमिडिटी ज़्यादा है तो वहाँ पे क्या है चांसेस ज़्यादा हो रहते हैं, तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, फूड हमारा ख़राब भी हो सकता है कंटामिनेशन की वजह से। तो इनडायरेक्ट मेथड सिस्टम के अंदर क्या होता है, जब भी हम यूज़ करते हैं इनडायरेक्ट सिस्टम, तो उसका एक तो चाहिए एरिया ज़्यादा चाहिए और जो इनिशियल कॉस्ट लगेगी वो भी ज़्यादा लगेगी। यानी कि एक तो इनडायरेक्ट सिस्टम के लिए हमें स्पेस की रिक्वायरमेंट यानी कि एरिया ज़्यादा चाहिए और जो कॉस्ट लगेगी वो भी ज़्यादा चाहिए। ये था आज का डिस्कशन। नेक्स्ट में ड्राई Ice Refrigeration करेंगे और बाकी मेथड्स भी करेंगे। अगर आपने वीडियोस चाहिए, अप टू डेट चाहिए, तो आप मेरे साथ बने रह सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बता सकते हैं। और लास्ट तक वीडियो में बने रहने के लिए thank you, have a nice day.